राम राम जी, आज आपका स्वागत है LALA Ji ka dhaba में। मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ गाजर मटर की सब्ज़ी। या आलू गाजर का बना ले या गाजर मटर का बना ले, ये दोनों सेम मसालों से बनेगा। तो मैंने यहाँ पर तीन किलो गाजर लिया है और उसको छील देते हैं। अगर ये हमारी गाजर मटर की रेसिपी पसंद आती है तो इसको लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ये देखिए हम आगे पीछे काट के आपको साइज़ जैसे भी पसंद हो, छोटा बड़ा उस तरह काटिए। ये देखिए हम इसको इस साइज़ से काट रहे हैं, आपको जैसा ही पसंद हो वैसा काटिएगा। और यहीं पर हमने ये तीन किलो गाजर और लगभग एक किलो मटर लिए हैं। पहले मटर को धो देते हैं, उसके बाद गाजर को भी धो देंगे। और ये हमारी वीडियो आपको पसंद आती है तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा। और जो भी आप कमेंट्स किए हैं उसका जवाब मैं धीरे धीरे दे रहा हूँ, मैंने ये वीडियो बना रहा हूँ। और भी आपको कोई वीडियो बनाना हो तो आप कमेंट्स बॉक्स में लिखते रहिए और उसको हम ज़रूर बनाने की कोशिश करेंगे। और आप जो मेरा पूरा पूरा वीडियो देखते हैं उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो देखिए हम गाजर इस तरह काट दिए हैं, आप इसमें साइज़ छोटा बड़ा कर सकते हैं। और इसको भी हम मटर को पहले धो लिए हैं, उसके बाद गाजर को भी धो देते हैं। ये देखिए इस तरह से धोते हैं। और जो मटर धो रखे हैं उसे में हमने ये गाजर डाल दिया। अगर आप गाजर की जगह मटर की जगह आलू भी डाल सकते हैं। और देखिए हम यहीं पे ये सौ ग्राम सरसों और सौ ग्राम लहसुन ले रखे हैं, जो जिसका हम पेस्ट बनाएंगे। तो देखिए हमें कढ़ाई दिए हैं, कढ़ाई गरम कर देते हैं और इसी में हम आधा किलो रिफाइंड ऑयल डाल दिए हैं और चार पांच तेज़पात के पत्ते डाल दिए हैं पहले। उसके बाद एक बड़ा चम्मच जीरा डाल देते हैं और इसको गोल्डन ब्राउन कर देते हैं। ये देखिए हमारा ये भुन गया है। और यहीं पे हम छः सात हरी मिर्च काट काट के रखे हैं, वो ले लिए हैं। और यहीं पर आधा किलो प्याज बारीक काट के रख देते रखे थे, वो हम इसमें डाल दिए हैं। और इसको हम बढ़िया से भून देते हैं। अगर गाजर की जब भी आप सब्ज़ी बनाते हैं तो चटपटा करने के लिए इसमें हम थोड़ा सा मिर्चा हल्का बढ़ा कर रखते हैं और टमाटर डालते हैं तो इससे ये चटपटी सब्ज़ी बन जाती है बहुत ज़्यादा। टमाटर से खट्टी हो जाती है, गाजर से मीठी हो जाती है।
और लाल मिर्च से तीखी हो जाती है तो सब्ज़ी बन जाती है चटपटी। तो इस तरह का मिश्रण अगर मसाले में रखते हैं, कोई भी सब्ज़ी आपकी चटपटी बनती है, या वो तो आलू की सब्ज़ी हो, या आलू मटर की सब्ज़ी हो, गाजर मटर की सब्ज़ी हो, गाजर आलू की सब्ज़ी हो, और इसी मसालों से बनेगा। और देखिए हमने जो मटर और गाजर धो रखा था, वो इसमें हम मिला देंगे। हमारा मसाला भून गया है। तो आप इसमें पहले मसाले भी डाल सकते हैं चाहे तो। अगर नहीं चाहते हैं तो आप पहले मटर को और गाजर को भून दें। तो आप अगर चाहते हैं तो मसाला पहले भून दें, या, या अगर आप चाहते हैं गाजर मटर पहले भून दें तो इसको भून दें। हम तो गाजर मटर डाल दिए हैं और इसको थोड़ा ढक देते हैं। और देखिए ढकने के बाद हमें इसको खोलते हैं, ढक्कन हटा दिए। तो देखिए हमारा ये इसे ढकने से फ़ायदा होता है कि ये इसके भाप से पकता है। गाजर और मटर, अब थोड़ा मटर हार्ड हो गया है और इतना मुलायम मटर नहीं मिल रहा है। और यहीं पर हम एक चम्मच लाल मिर्चा डालते हैं, एक चम्मच से थोड़ा ज़्यादा। और यहीं पे देखिए हम धनिया पाउडर डालते हैं एक चम्मच, यहीं पे एक चम्मच हल्दी पाउडर डाल रहे हैं। तो ये सब्ज़ी बहुत ही चटपटी बनती है। और यहीं पे एक चम्मच गरम मसाला, आप गरम मसाला बाद में भी डाल सकते हैं, थोड़ा रुक के भी डाल सकते हैं। सबसे लास्ट में गरम मसाला डालें। और यहीं पे हम स्वाद अनुसार नमक डाल दिए हैं। और ये सब्ज़ी हमारी देखिए कितना बेहतरीन बनी है। और इसमें हम आधा किलो के करीब करीब टमाटर भी पीस के हम डाल दिए इसमें। तो हमारी गाजर मटर की सब्ज़ी बहुत ही चटपटी बनी हुई है। और आप इसी तरह बनाएं और हमें लिख के ज़रूर बताएं कि आपकी सब्ज़ी कैसी बनी। और हमारा देखिए गाजर मटर की सब्ज़ी कितना बढ़िया भून के तैयार हो गया है। अब अगर आपको थोड़ा सा इसमें ग्रेवी पसंद है तो थोड़ा पानी डाल दें, क्योंकि अब जो मसाले हैं वो भी पक जाते हैं और दूसरा है कि थोड़ी सब्ज़ी का क्वांटिटी भी बढ़ जाता है। जैसे कि दस प्लेट आप बना रहे हैं तो अगर पानी डाल दिए तो ग्यारह बारह प्लेट हो जाता है। और खाने में रोटी और पराठों के साथ फिर तरी वाली सब्ज़ी की ज़रूरत नहीं होती है। और यहीं पे हम बहुत सारा धनिया पत्ता डाल दिए हैं। तो देखिए हमारी ये सब्ज़ी बन के तैयार हो गई है। और देखिए हम इसको पराठे के साथ, रोटी के साथ सर्व करते हैं ऐसी ही। ये हमारा तीस रुपया का प्लेट होता है। पाँच रोटी लीजिए या तीन पराठे लीजिए या फुल चावल के साथ आप सब्जी लीजिए। तो फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए राम राम जी।